हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम पढ़ेंगे polity, और polity में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आयोग। ठीक है, आयोग में से एक ना एक क्वेश्चन आता है और आज हम कौन से आयोग पढ़ेंगे, वो आयोग पढ़ेंगे जो संवैधानिक आयोग है। संवैधानिक आयोग कौन से होते हैं दोस्तों? संवैधानिक आयोग वो होते हैं जिनका samvidhan में किसी ना किसी अनुच्छेद में जो है उल्लेख होना चाहिए, वो संवैधानिक आयोग होते हैं। ठीक है, samvidhan आप जब polity की बुक कोई पढ़ेंगे तो संवैधानिक आयोग वो होंगे, जैसे ही आप उन आयोग को पढ़ना शुरू करेंगे तो ये लिखा होगा इस अनुच्छेद के तहत इस आयोग के बारे में जिक्र किया गया है, उसके सारे नियम कानून और उसमें कौन कौन अध्यक्ष होगा, कैसे होगा, कैसे पद पे नियुक्ति होगी, ये सब दिया होता है। उन्हें कहते हैं हम संवैधानिक आयोग। आज हम उन्हीं आयोग को पढ़ेंगे। और मैंने जो ये जो अपने नोट्स बनाए हैं, ये बनाए हैं मैंने एम लक्ष्मीकांत जी की बुक से। ठीक है, तो आप ये मत सोचिएगा कि ऐसी ही बुक, ये नोट्स जो हैं हाथ के बने हुए हैं तो ये ऐसे ही नोट्स होंगे, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल ऑथेंटिक नोट्स हैं। बस ये है कि इनको आ, हम जो कम से कम समय में और ज़्यादा से ज़्यादा हर आयोग के बारे में कैसे पढ़ सकें, इसलिए मैंने ये हाथ से बना रखे हैं नोट्स अपने। तो देरी ना करते हुए सबसे पहले हम पढ़ते हैं निर्वाचन आयोग। दोस्तों ये थोड़ा सा ब्लर हो गया है ये वाला पेज, तो निर्वाचन आयोग जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए है ये भाग पंद्रह में दिया है और अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में इसका जिक्र है, यानी कि samvidhan के भाग पंद्रह में और अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में इसका जिक्र है, इसका मतलब ये संवैधानिक आयोग है। ठीक है, अखिल भारतीय संस्था इसे कहते हैं। अखिल भारतीय संस्था किसे कहते हैं? अखिल भारतीय संस्था वो होती है जो केंद्र और राज्य में दोनों में बिल्कुल समान रूप से चलती है। ठीक है, याद रखना, अखिल जहाँ पे लिखा हुआ आप समझ लीजिए केंद्र और राज्य दोनों की बात यहाँ पे हो रही है। ठीक है, तो इसके साथ साथ यहाँ पे ये देखिए पूरा ये लिखा हुआ है कि इसका जो यहाँ पे अच्छा ये देखते हैं तो राज्यों में पंचायत और निगम चुनाव जो हैं, जो राज्यों के पंचायत और निगम के चुनाव जो इस समय चल रहे हैं, वो ये वाला निर्वाचन आयोग नहीं कराता है। केंद्र वाला, केंद्र वाला निर्वाचन आयोग नहीं कराता दोस्तों। कौन कराता है? राज्य निर्वाचन आयोग कर, कराता है, मैं आपको बता दूं। ठीक है, और मुख्य और इसमें कितने जो सदस्य होते हैं, एक तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है और दो सिंपल जो निर्वाचन आयुक्त होते हैं इनके असिस्टेंट वो होते हैं। इनकी नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करता है। ठीक है, इस चीज़ को याद रखना दोस्तों। और जो केंद्र वाला निर्वाचन आयोग है वो संसद के जो भी एमपी वगैरह जाते हैं उनका जो इलेक्शन है, उसके साथ साथ राज्य विधानसभा के जो इलेक्शन हैं जो एमएलए के लिए होते हैं, राष्ट्रपति का इलेक्शन, उपराष्ट्रपति का इलेक्शन, इन सब का इलेक्शन जो है वो केंद्र वाला निर्वाचन आयोग कराता है। और राज्य वाला निर्वाचन आयोग जो है वो किसका कराता है दोस्तों? वो पंचायत जो चुनाव है और निगम के जो चुनाव इस समय हो रहे हैं वो कराता है। ठीक है, याद रखना दोस्तों इस चीज़ को, ये क्वेश्चन आता है इसलिए मैं बार बार बता रही हूँ। और आपको मैं बता दूँ, देखिए 89 में क्या था कि 1989 में यहाँ पर क्या था कि इसके जो सदस्य थे वो तीन थे पहले, ठीक है। लेकिन ये सोचा कि इसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है तीन सदस्यों की, यानी कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो सहायक निर्वाचन आयुक्त जो होते हैं इनके। तो 1990 में क्या करा, यहाँ पे एक ही मुख्य निर्वाचन आयोग रहने दिया, यहाँ पे लिखा है। फिर उन्नीस सौ तिरानवे में लगा कि ये तो कम है भाई, वर्कलोड बहुत है, फिर से तीन सदस्य हो गए। यानी कि आपको समझ में आ गया जो मैंने यहाँ पे बात कही है कि एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है और दो निर्वाचन आयुक्त होते हैं, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। वेतन किसके समान होता है इन लोगों का, जो निर्वाचन आयोग में जो ये लोग होते हैं इनका सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान होता है। और कार्यकाल इनका होता है छः वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले हो, ठीक है। अगर मान लीजिए वो साठ वर्ष से कम उम्र के हैं तो छः वर्ष हो जाएंगे, पैंसठ के हो नहीं पाएंगे। और मान लीजिए साठ वर्ष की से उम्र में ज़्यादा लगे हैं तो पैंसठ के पहले हो जाएंगे, छः वर्ष तो उनका टाइम कम बाद में होगा, है ना। मतलब अपने कार्यकाल में या तो वो छः वर्ष, एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष, पाँच वर्ष, छः वर्ष काम करें, लेकिन पैंसठ वर्ष से पहले करना है, पूरा पैंसठ वर्ष होने से, ठीक है, जो पहले हो जाए इसमें लिखा है। तो इस समय जो है हमारे मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो हैं वो श्री राजीव कुमार जी हैं, और जो निर्वाचन आयुक्त दो हैं वो हैं अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल। याद कर लीजिएगा, दोनों ए ए से हैं और ऊपर राजीव जी हैं। इस चीज़ से ऐसे आप याद कर सकते हैं। तो देखिए इतनी छोटी से पॉइंट में मैंने आपको बता दिया निर्वाचन आयोग कौन से अनुच्छेद में है, कौन से भाग में है, कैसी संस्था है, कितने इसमें मेंबर होते हैं, कौन अध्यक्ष है इस समय, मतलब मुख्य निर्वाचन आयुक्त है और कौन सहायक है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे आ गया संघ लोक सेवा आयोग। संघ लोक सेवा आयोग जो यूपीएससी होता है, ठीक है, उसके बारे में मैं बात कर रही हूँ आपसे। तो केंद्रीय भर्ती अभिकरण है ये, याद रखना, स्वतंत्र संवैधानिक निकाय है। ये देखिए भाग चौदह में इसके बारे में दिया है और कौन सा अनुच्छेद इन्वॉल्व है, अनुच्छेद 315 से 323 तक इसमें इन्वॉल्व है। इसमें क्या है, अध्यक्ष होता है और प्लस सदस्य हैं, उनकी कोई संख्या निश्चित नहीं है कितने सदस्य रखे जाएंगे, एक अध्यक्ष जरूर होगा, राष्ट्रपति इन्हें नियुक्त करेगा, ठीक है। आयोग की पूरी संस्था का संरचना का निर्धारण जो है वो राष्ट्रपति करते हैं, याद रखना, ठीक है। इसमें और साधारणतः इसमें जो सदस्य होते हैं वो 9 से 11 के बीच रखे जाते हैं। योग्यता का कोई उल्लेख नहीं दिया है कि सदस्य की योग्यता क्या होगी, लेकिन ये कहा गया है कि जो राज्य केंद्र में उनका जो कार्य करने का अनुभव है वो 10 वर्ष का होना चाहिए। अब देखिए ये त्याग, अब यहाँ पे जो अगर हम यूपीएससी की बात करें, यूपीएससी केंद्र की जॉब है, सेंट्रल की वो जॉब है उसमें, तो उसमें त्यागपत्र जो है उनका अध्यक्ष जो होगा वो किसे देगा, रा, राज्यपाल को देगा, वो राष्ट्रपति को देगा, माफ़ कीजिएगा। और जो यूपीपीएससी या राज्य का पीएससी होता है, जैसे उत्तर प्रदेश का क्या होगा, यूपीपीएससी होगा, एम एम एमपी का एमपीपीएससी होगा, है ना। तो जो राज्य का जो आयोग होता है लोक सेवा आयोग, उसका जो अध्यक्ष है वो त्यागपत्र किसे देगा, राज्यपाल को देगा, और उसकी नियुक्ति भी राज्यपाल करेगा। इसमें आयु सीमा दोनों में अंतर है, याद रखना। केंद्र वाले में क्या छः वर्ष और पैंसठ वर्ष यूपीएससी में, याद रखना दोस्तों।
और स्टेट पीएससी में क्या है, छः वर्ष और बासठ वर्ष, ठीक है, पैंसठ और बासठ में अंतर है। बिल्कुल ध्यान रखना दोस्तों, इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं और इनमें हम फंस जाते हैं कि क्या होगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि हम जो संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की अगर बात करेंगे तो उसमें राष्ट्रपति नियुक्त करेगा, लेकिन अगर हम उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की बात करेंगे या किसी भी राज्य के लोक सेवा आयोग की बात करेंगे तो उसमें राज्यपाल का रोल रहेगा। उम्र में अंतर है तीन साल का, याद रखना, ठीक है दोस्तों। अब इसमें देखो पूरा लिखा है कि जो भारतीय जो क्या कहते हैं सम, भारत संघ अधिनियम जो था 1919 के अंतर्गत यूपीएससी का गठन 1926 में हुआ, इसको रट लीजिएगा। और 1935 में जो स्टेट पीएससी है इनका गठन हुआ था, याद रखना। और इसके ही साथ क्या हुआ, स्टेट पीएससी और यूपीएससी को एक साथ दिखाते हैं कि 1935 का, ठीक है, याद रखना। और इसमें देखो ये लिखा है, राष्ट्रपति द्वारा वर्णित, राष्ट्रपति द्वारा संसद में वर्णित नियम के द्वारा हटाया जाएगा। ऐसा नहीं राष्ट्रपति अपने मन से नहीं हटा सकता इन लोगों को, जो अध्यक्ष हैं या जो सदस्य हैं, अगर संसद में जो नियम वर्णित हैं उनके अकॉर्डिंग ही इनको अपने पद से हटाया जाएगा। जैसे कि ये अगर दिवालियाँ हैं, दूसरी जगह से वेतन ले रहे हैं या मानसिक या शारीरिक रूप से कमज़ोर हैं तो इन्हें हटाया जा सकता है, ठीक है। वेतन कहाँ से आता है इनका? भारत की संचित निधि से आता है। किसकी बात कर रहे हैं हम? संघ लोक सेवा आयोग की बात कर रहे हैं। एक ही कार्यकाल मिलता है, इनके कार्यकाल को एक्सटेंड नहीं किया जाता। इम्पोर्टेंट है ये, ये पूछा जाता है कि कार्यकाल को एक्सटेंड किया जाएगा नहीं किया जाएगा, ठीक है। और कार्य क्या है? केंद्र लोक सेवा में नियुक्ति के लिए परीक्षा, जो परीक्षा होती है उसके लिए, जैसे मान लो यूपीएससी में क्या है, केंद्र की जो वैकेंसी होती है लोक सेवा आयोग की, उसमें नियुक्ति होती है लोक सेवा में, है ना, और राज्य में राज्य की होती हैं, तो ये है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं 315 में जो है यूपीएससी प्लस स्टेट पीएससी के बारे में दिया हुआ है, अनुच्छेद 315 है, ये अनुच्छेद 315 है दोस्तों, याद रखना, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया है अनुच्छेद 315 से 323 के बीच सब दिया है। तो अनुच्छेद 315 में क्या दिया है, इन दोनों पीएससी के बारे में दिया है, ठीक है। अब यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है? तो यूपीएससी के अध्यक्ष हैं डॉक्टर मनोज सोनी, ठीक है। लेकिन यूपीपीएससी यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं संजय श्रीनेत हैं, ठीक है, दोनों को याद रखना। तो हमने ये लोक सेवा आयोग के बारे में बात कर ली। अब बात करते हैं वित्त आयोग। वित्त आयोग 280 में दिया अनुच्छेद, ये आपको पता ही होगा, ये अर्ध न्यायिक न्याय निकाय है, ऐसे याद कर लेना। गठन राष्ट्रपति करता है, हर पाँचवें वर्ष होता है, एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं इसमें, इस चीज़ को याद रख लेना। रिपोर्ट ही अपनी राष्ट्रपति को सौंपेंगे, राष्ट्रपति दोनों सदनों में इनकी रिपोर्ट को रखेगा। अध्यक्ष इस समय एन के सिंह है, जो कि पंद्रहवें हैं, पंद्रहवें नंबर के हैं एन के सिंह वित्त आयोग के अध्यक्ष। क्वेश्चन आता है इसलिए रट लीजिएगा दोस्तों, ठीक है।
अगला आ जाता है वस्तु एवं सेवा कर परिषद, जो जीएसटी है, ठीक है, GST goods and service tax है, ये जीएसटी के बारे में दिया है। तो एक सौ एकवीं संविधान संशोधन 2016 में अनुच्छेद 279 ए के अंतर्गत इसे रखा गया। ये मूल संविधान में नहीं था दोस्तों, इस चीज़ को याद रखना। जो चीज़ संविधान संशोधन में बढ़ाई गई है इसका मतलब वो मूल संविधान में नहीं थी। मूल संविधान का मतलब ये है कि जब हमने इस संविधान को अपनाया था, अंगीकृत किया था, तब ये वाली बात हमारे उस संविधान में नहीं थी, लिखित में नहीं थी, बाद में जोड़ी गई संशोधन करके, ठीक है। राष्ट्रपति द्वारा इसका जो है इस परिषद का गठन होता है। सचिवालय इसका दिल्ली में है। केंद्रीय राज्य सचिव जो होते हैं वो इसके पदेन सचिव माने जाते हैं और केंद्रीय वित्त मंत्री जो होती हैं वो इसकी अध्यक्ष होती हैं। इस समय निर्मला सीतारमन जी इसकी अध्यक्ष हैं। किसकी? जीएसटी की, याद रखना। जबकि नीति आयोग के अध्यक्ष हमारे प्रधानमंत्री जी होते हैं, इस चीज़ को याद रखना, ठीक है। अब इसको देखिए, यहाँ पे पूरा लिखा है कि control board of excise and custom के अध्यक्ष जो हैं जीएसटी काउंसिलिंग को हर बैठक में स्थायी सदस्य के रूप में, परंतु ये जो control board of excise and custom के जो अध्यक्ष होते हैं वो जीएसटी की जो काउंसलिंग की बैठक होती है उसमें स्थायी सदस्य के रूप में बैठते हैं, लेकिन जब मतदान की बारी आती है तो वो मतदान नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि वो अध्यक्ष बाहर का है। प्रत्येक निर्णय जो है किसके द्वारा लिया जाता है, इसका पूरा तरीका दिया। बैठक में उपस्थित सदस्यों के तीन बाई चार, तीन बाई चार बहुमत से निर्णय लिया जाता है। अगर कोई भी जीएसटी से संबंधित निर्णय लेना है तो वोट पड़ेंगे, फिर तीन बाई चार वोट देखेंगे उसके पक्ष में है तो वो निर्णय ले लिया जाएगा, ठीक है। अब बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है अनुसूचित जातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग, इम्पोर्टेंट है, ठीक है, अनुच्छेद 338 के तहत है। और पूरा यहाँ पे मैं आपको बता दूं, मैंने यहाँ पे आपको सांविधिक निकाय भी बताए हैं। ये सांविधिक निकाय जो कि संविधान में जिनका उल्लेख नहीं है, तो ये आप पढ़ लीजिएगा। मैंने मुझे मिल गए थे तो मैंने कहा यहाँ लिख देती हूँ, ठीक है। पहले अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति एक ही थे, दोनों अलग नहीं थे। 2003 में एट्टी नाइन्थवें संविधान संशोधन के द्वारा अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को अलग कर दिया गया। अनुसूचित जाति 338 में रख दी गई और उसी के 338 का में अनुसूचित जनजाति रख दी गई, इनको अलग कर दिया गया ऐसे करके। तो और जब आप देख लीजिए का खा गा ए बी सी डी लगा हुआ तो संशोधन के द्वारा ही होगा, ठीक है। तो अनुसूचित जाति जो है वो 338 में, अनुसूचित जनजाति 338 का में है, ठीक है। अब आप देखो 2003 में जो है एट्टी नाइन्थ में संविधान संशोधन द्वारा अलग किया गया, तो इसका अस्तित्व कब आया अनुसूचित जाति के लिए राष्ट्रीय आयोग का? 2004 में, क्योंकि पहले तो दोनों एक थे। तो अनुसूचित जाति का अस्तित्व कब बना अकेले? वो 2004 में बना। इसमें एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है, तीन सदस्य होते हैं, पांच लोग होते हैं, एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन सदस्य, राष्ट्रपति नियुक्त करता है इन्हें, वार्षिक रिपोर्ट ये राष्ट्रपति को सौंपते हैं। राष्ट्रपति राज्यों के राज्यपाल को सौंपता है, क्योंकि अनुसूचित जाति संबंध राज्यों में भी होगा कि अनुसूचित जाति बनाए ना बनाए, इससे संबंध आपने पढ़ लेना। राष्ट्रपति तक राज्यपाल रिपोर्ट सौंपता है, राज्यपाल राष्ट्रपति के ऊपर रहता है कि वो उस जाति को बनाए, अनुसूचित जाति नहीं बनाए। अगर वो एक बार बना देता है फिर राष्ट्रपति को अधिकार नहीं रहता उसे हटाने का। आप पढ़ के देखना पूरा उसे, ठीक है। फिर भेजेगा राज्यपाल जो है उसे विधानमंडल के समक्ष रखेगा भाई। इसके अध्यक्ष देखो, अध्यक्ष कौन है इसके इस समय? श्री विजय सांपला हैं। उपाध्यक्ष कौन है? अरुण हालदार हैं। विजय सांपला और अरुण हालदार हैं अनुसूचित जाति वाले। मैंने कहा था एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होगा, तीन सदस्य हैं। अब आ जाते हैं अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग, मोस्ट इम्पोर्टेंट है क्योंकि हमारी जो वो हैं राष्ट्रपति जी मुर्मू जी, द्रौपदी मुर्मू जी, वो अनुसूचित जनजाति से आती हैं, ठीक है। और आप ये देखना कौन सी जनजाति से हैं, ये सब सर्च करना, ठीक है। मैं यहाँ पे बता सकती हूँ लेकिन नहीं, आप थोड़ा सर्च करिए जिससे कि माइंड में ये रखे कि इनको सर्च करना। तीन सौ अड़तीस का के अनुसार मैंने बताया था, ठीक है। और इसमें पेशा अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे रट लेना, इसी के अंतर्गत आता है। रिपोर्ट जो है वो प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट सदन में, ठीक है, ये सब दिया है। इसका कार्यकाल तीन साल के लिए होता है, ये याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कार्यकाल पाँच साल लोग सोचते हैं ज़्यादातर सबका। अध्यक्ष इसके रामेश्वर उरांव हैं, रामेश्वर उरांव, ठीक है, रामेश्वर उरांव इसके अध्यक्ष हैं। अब आ जाते हैं राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, बहुत इंपॉर्टेंट। दोस्तों ये नोट्स मेरे अपने बने हुए हैं, इसलिए राइटिंग पे प्लीज़ ध्यान मत दीजिए, राइटिंग पे प्लीज़ ध्यान मत दीजिए, ठीक है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग जो है इसको तीन सौ अड़तीस बी में रखा गया, यानी कि खा में, तीन सौ अड़तीस खा कह सकते हैं हम इसे हिंदी में, ठीक है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, ठीक है, याद रखना। और इसके अध्यक्ष जो हैं श्री हंसराज गंगाराम अहीर हैं, याद रख लेना, इतना याद कर लीजिए। इसके अलावा भी अभी इसमें संशोधन हुआ है और कौन से संविधान संशोधन से हुआ वो भी आप इसमें देख लेना, इसमें मैं लिख नहीं पाई थी। तो उसका संविधान संशोधन इसका जो है वो एक सौ तीन है या क्या है वो मैं आपको बता दूंगी बाद में, ठीक है। फिर आया भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी जो बनते हैं, भाषाई अल्पसंख्यक, ठीक है। भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग का मतलब क्या है कि जो अल्पसंख्यक होते हैं जिनकी जो है भाषा जो है अपने ही क्षेत्र तक निर्मित रहती है, ये है, ये मूल संविधान में नहीं था, ठीक है। जब राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन पचपन ने इसकी सिफारिश की तो इसे भाग किस में रखा गया, भाग सत्रह में रखा गया, सत्रह ही तो है ये, हाँ सत्रह में रखा गया, तीन सौ पचास खा क ख ग जुड़ा तो संशोधन में ही, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन के सातवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था संविधान संशोधन, कौन सा, सातवां, तब इसे जोड़ा गया, याद रखना ये बात दोस्तों।
विशेष अधिकारी राष्ट्रपति से नियुक्त करता है, रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपेगा और जो विशेष अधिकारी इसका होता है वो कमिश्नर कहलाता है, ठीक है, याद रखना। और इसका हेडक्वार्टर इस समय प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है, इसे याद कर लेना ये, ठीक है। भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी 350 ख में है और सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा इसको भाग सत्रह में जोड़ा गया, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे भी भाग सत्रह में भाषा दी हुई है ना, भाषा ही तो राजभाषा, हाँ, तो भाषाई अल्पसंख्यक उसी में जोड़ा जाएगा। अब आ जाता है इम्पोर्टेंट भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक, यानी कि comptroller and auditor general of India, जिसे सी ए जी कहते हैं, कैग, इम्पोर्टेंट है दोस्तों। ये 148 अनुच्छेद में दिया हुआ है, इम्पोर्टेंट है, 148 अनुच्छेद रट लीजिए। लेखा परीक्षण और लेखा विभाग का ये मुखिया होता है, सारा लेखा जोखा रखता है, वित्तीय जितना भी लेखा जोखा है, है ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। संपूर्ण वित्तीय व्यवस्था का ये नियंत्रण करता है, इस चीज़ को याद रख लेना। नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, इसका कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ वर्ष तक होता है, ठीक है। कैग को दोनों सदनों के विशेष बहुमत के साथ जो है वो चुना जाता है, याद रखना, ठीक है। लेकिन याद रखना कि आ, नहीं नहीं, ये जो हटाने की प्रतिक्रिया है कैग को, कैग को हटाएंगे आप दोनों सदनों के विशेष बहुमत के साथ, आप ऐसे नहीं हटा सकते क्योंकि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक नहीं होता है, कैग प्रसाद पर्यंत तक नहीं होता। छः या पैंसठ वर्ष तक हटाना है तो आपको ये विशेष बहुमत से हटाना पड़ेगा। वेतन संसद के द्वारा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर होता है और इस समय हमारे जो कैग हैं वो श्री गिरीश चंद्र मुर्मू हैं। आप इनकी देखिएगा बायो, जो इनका पूरा बायोडाटा टाइप दिया रहता है, आप इसमें गूगल में जाके काफ़ी टैलेंटेड हैं, ठीक है, अब तभी हमारे कैग हैं, तो श्री गिरीश चंद्र मुर्मू जी हमारे कैग हैं। अब आ गए भारत के महान्यायवादी, attorney general of India AGI, अनुच्छेद छिहत्तर है, ये छिहत्तर में दिया है। सिक्सटीन्थ नंबर के हैं आर वेंकट रमणी। आर वेंकट रमणी इस समय हमारे कौन हैं? सी ए जी आई हैं और गिरीश चंद्र मुर्मू हमारे कैग हैं, याद रख, कंफ्यूज मत होइए। ये हमारे सर्वोच्च कानून अधिकारी होते हैं, वो वित्त का लेखा रखते हैं, कैग हमारे ए जी आई कानून के होते हैं। नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, योग्यता एस सी के न्यायाधीश के बराबर होती है सुप्रीम कोर्ट के, ठीक है, या हाई कोर्ट में दस साल वकालत की हो या पाँच साल के लिए न्यायाधीश रहे हों, तो ये इनकी योग्यता है। पद राष्ट्रपति के पर्याप्त प्रसाद पर्यंत तक रहेगा, इसकी कोई उम्र नहीं है, राष्ट्रपति जब तक मन चाहे तब रखेगा, तो याद रख लीजिएगा कैग के लिए नहीं है, ये ए जी आई के लिए है, ठीक है। तो इसमें इसके बाद लिखा है जब तक सरकार या मंत्रिपरिषद त्याग पत्र दे देगी तो ए जी आई को भी त्याग पत्र देना होगा, क्योंकि इसकी नियुक्ति संस्कार की सिफारिश पर होती है, ठीक है। सरकार अगर जिस समय चल रही है, जैसे अभी बीजेपी की गवर्नमेंट है तो ए जी आई है, जैसे बीजेपी की गवर्नमेंट त्याग पत्र देगी तो ए जी आई को भी त्याग पत्र देना होगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है।
अनुच्छेद 143 न्यायालय में सर भारत सरकार का प्रतिनिधित्व करेगा, ये न्यायालय में कभी भी होगा इस अनुच्छेद के तहत। दोनों सदनों की बैठक में भाग लेगा लेकिन मताधिकार नहीं करेगा अनुच्छेद अट्ठासी के तहत। अट्ठासी ऐसे करके समझ लीजिए दो लोग बैठे हैं लेकिन मताधिकार नहीं करेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना। ये आ गया हमारा कौन है, कैग इस समय हमारे जो ए जी आई हैं इस समय आर वेंकट रमणी हैं। अब आ गया राज्य का महाधिवक्ता, वो थे केंद्र के, ये राज्य के वकील आ गए भाई, वो केंद्र के थे जो ए जी आई थे। ये आ गया advocate general of the state, ये एक सौ पैंसठवें अनुच्छेद के तहत, वो छिहत्तरवें अनुच्छेद अनुच्छेद के तहत थे, याद रखना। राज्य का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है अजय कुमार मिश्र हैं, जिन्होंने राघवेंद्र सिंह का स्थान लिया है इस समय। अजय कुमार मिश्र हैं राज्य के, हमारे यूपी की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पे, यूपी के हैं ये अजय कुमार मिश्र, यूपी के दोस्तों। तो मैंने आपको यहाँ पे पूरे संवैधानिक जितने भी आयोग हैं उनके बारे में बता दिया दोस्तों, बहुत अच्छे से बताया। इतना ही आप पढ़ लेंगे तो वन डे एग्ज़ाम का आप अच्छे से रिजल्ट दे पाएंगे, बहुत अच्छे, कोई भी क्वेश्चन आएगा आपसे छूट के नहीं जाएगा, ये इसकी मैं गारंटी लेती हूँ इससे संबंधित। तो वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। धन्यवाद दोस्तों।